Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं जो आप लोगों के साथ में रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो मैंने नहीं बनाई है, वो मेरे बेटे ने बनाई है, अपने स्कूल एक्टिविटी के लिए बनाई थी। तो ये जो है बहुत अच्छी चाट बनी थी। ये है Rosted chana ki chaat, बहुत ही अच्छा बना था और उसने खुद से बनाई है, मैंने सिर्फ तैयारी करके रखी थी। तो ये वीडियो मेरे पास पहले से रिकॉर्डेड थी, तो मैंने सोचा कि आप लोग के साथ में शेयर कर दिया जाए। ये अभी की वीडियो नहीं है क्योंकि इस समय नवरात्रि चल रहे हैं और इस टाइम हम लोग लहसुन प्याज यूज़ नहीं करते हैं खाने में। तो यहाँ पर देखिए इन्होंने लिया है एक कटोरी भुना हुआ चना, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक मीडियम साइज़ का प्याज और एक मीडियम साइज़ का टमाटर। तो इसमें आप जो है खीरा वगैरह भी ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से, और आधा नींबू का रस इसमें डालेंगे हम। तो ये सारी चीज़ें जो हैं एक एक करके इसके अंदर डाल देना है और हरी धनिया की पत्तियाँ भी हैं। तो ये जो है बहुत ही जल्दी चाट बन जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। अगर जैसे तुरंत भूख लगी हो, आपको ज़्यादा कुछ बनाने का मन नहीं है, तो आप जो है इस चाट को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही हेल्दी होता है, इसमें ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं जाता है, ऐसे ही बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये जो आधा नींबू था इसका रस भी इसके अंदर डाल दिया है और इसके बाद जो है इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। आप चाहें तो काला नमक, सादा नमक दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर सिर्फ जो सादा नमक होता है वो भी डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ यहाँ पे सादा नमक ही डाला है, ये देखिए। और डालने के बाद जो है इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और बस दो मिनट में हमारी ये जो चाट है बनके तैयार हो जाती है, बहुत ही अच्छी लगती है। और आप देखिए खुद से ही मिलाया है इन्होंने अच्छे से, और अच्छे से देखिए मिक्स हो गया है। तो बस इसको जो है चलिए प्लेट में निकाल के सर्व कर देते हैं। ये देखिए, और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। channel पर नए हैं तो subscribe कर लीजिए बेल आइकन के साथ में, जिससे मेरे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलेंगी और आप मेरी वीडियो पहले देख पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा डेकोरेट भी कर दिया है इन्होंने। तो फाइनली देखिए चाट जो है बनके रेडी हो गई है और आप लोग जो है इसको बनाने वाले से भी मिलना चाहेंगे तो ये हैं हमारे शेफ़, इन्होंने बनाया है इस चाट को। आप लोग एंजॉय कीजिए और मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching, bye bye.